Hello students, welcome to the Vrddhi Academy. तो आज मैं आपको बताऊंगी output devices के बारे में कि output devices होते क्या हैं। अब बात करते हैं कि output devices हमारे किस लिए यूज़ होते हैं। output devices हमारे जब हम सिस्टम को कोई भी प्रोसेस देते हैं या कोई भी टास्क देते हैं करने के लिए या कोई भी डेटा एंटर करते हैं तो वो हम किस लिए करते हैं, हमें कुछ ना कुछ उसका आउटपुट चाहिए होता है। तो वो output devices वो होते हैं जिनके थ्रू हमें आउटपुट मिलता है, आउटपुट प्रोड्यूस होता है, जिनके थ्रू हम आउटपुट को देख सकते हैं और आउटपुट को रन करा सकते हैं। तो जो आईपीओ प्रोसेस था उसमें पहले हम क्या करते थे, input देते थे, देन वो प्रोसेस होता था। प्रोसेस होने के बाद उसमें जो आउटपुट आता था वो हमारे डिवाइसेस कौन-कौन से होते हैं वो आज पढ़ लेते हैं। तो पहला है Monitor. Monitor को हम और क्या बोलते हैं, Monitor को हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी बोलते हैं। विजुअल डिस्प्ले यूनिट मीन्स वो यूनिट जिससे हम डिस्प्ले को चेक कर सकते हैं, विजुअली हम उसको देख सकते हैं। तो Monitor क्या होता है कि हम उसको देख रहे हैं, वो डिस्प्ले कर रहा है, तो एक यूनिट है जो हमारी आउटपुट को प्रोड्यूस करता है। Monitor को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट वन इज मोनोक्रोम। सबसे पहले जो चलते थे पुराने टाइम पर मोनोक्रोम चलते थे, मतलब सिर्फ और सिर्फ black and white colour show होता था। सिंगल कलर इसलिए क्योंकि कोई भी स्क्रीन है ब्लैक है, उसमें जब हम कोई आउटपुट हमें प्रोड्यूस कराना है, कोई आउटपुट हमें दिखाना है, कोई पिक्चर हमें दिखानी है, कोई इमेज दिखानी है, तो कोई ना कोई तो पिक्सल्स फिल होते हैं। वो किस कलर से होते थे, हमारे वाइट कलर से। तो जो वाइट कलर से होते थे ब्लैक के ऊपर तो सिर्फ वही शो होता था। तो सिंगल कलर इसलिए बोला गया है क्योंकि उसमें एक सिंगल कलर यूज़ किया गया है उसको पिक्चर को शो करने के लिए या उस इमेज को या फिर उस डेटा को शो करने के लिए। तो मोनोक्रोम में हमारा सिंगल कलर यूज होता है। देन फिर आए हमारे grey scales, black and white और ग्रे स्केल। मतलब ग्रे स्केल में कौन सा कलर आता था, ग्रे कलर आता था। ब्लैक कलर हो गया, वो तो ऑब्वियस है, खुद कहीं अंधेरा है, हमें अंधेरा तो दिखाई नहीं देगा। कहीं हम पिक्सल्स पे लाइट डालेंगे, जिन पिक्सल्स पे हम लाइट डालते हैं इमेज को या किसी भी डेटा को शो करने के लिए, तो हम कौन सा कलर का यूज़ करते हैं ग्रे स्केल में, ग्रे कलर का। फिर आता है कलरफुल स्क्रीन कंप्यूटर्स, मतलब वो स्क्रीन जो कलरफुल प्रोड्यूस करता है आउटपुट को। तो कौन-कौन से कलर मेनली यूज़ होते थे, जिनका, जिन कलर्स के यूसेज से, उनके कॉम्बिनेशन से हमारे कौन से डिफरेंट कलर्स बनते हैं। तीन कलर से हमारे मेन कलर्स, क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाता है, कि Monitor को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, कलर्स के बेसिस पे किया हमने इसको डिवाइड, मोनोक्रोम, ग्रे स्केल और कलरफुल स्क्रीन computer. तो रेड कलर, ग्रीन कलर और ब्लू कलर हमारे मेन कलर्स हैं, जिनके कॉम्बिनेशन से हमारे कितने कलर्स बनते हैं, 256 कलर्स बनते हैं। ये भी क्वेश्चन में आ जाता है कि कौन से वो तीन मेन कलर्स हैं जिनसे हमारे बाकी के कलर्स जो हैं वो बनते हैं। तो 256 कलर्स हमारे बनते हैं इन तीन कलर्स से। तो एक क्वेश्चन आता है कि Monitor हमारा स्क्रीन टाइप में कितने टाइप्स के थे, पहले कौन सा था, अब लेटेस्ट में कौन सा चल रहा है। तो पहले थे हमारे कैथोड रे ट्यूब। इसमें क्या होता था, ये वाले जो मॉनिटर्स होते थे बहुत ही हैवी होते थे और बहुत ही ज़्यादा मोटे होते थे। और इसमें क्या होता था, जब हमारी इलेक्ट्रिक, अ, जो रेज होती थी वो हमारी एक इलेक्ट्रिक गन से होके फिर वो आगे डिस्पर्स होती थी, आगे फैलाई जाती थी। तो ये इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक गन। तो इसका यूज़ होता था, बस सिंगल ही ये यूज़ होती थी। उसके बाद सारी जितनी भी लाइट्स की वेव्स थी हमारी वो आगे डिस्पर्स फैलती जाती थी और हमें पिक्चर शो होती थी। तो सीआरटी में हमारी हैवियर होते थे, पहले भारी होते थे, और हमारी कौन सी यूज़ होती है, इसमें ये भी क्वेश्चन आता है कि कैथोड रे ट्यूब में क्या चीज़ यूज़ होती थी, तो वो आती थी हमारी इलेक्ट्रिक गन, सिंगल ही एक हमारी इलेक्ट्रिक गन यूज़ होती थी। Next second one is liquid crystal display. ये हमारे कहाँ पर यूज़ होते हैं, ये हमारे जैसे कि हमें कोई, अ, प्रेजेंटेशन देना है या हमारे मॉल्स में इतनी बड़ी-बड़ी स्क्रीन्स होती हैं, वहाँ पर हमारा कौन सी होती थी, एलसीडीज़ होती थी, एलसीडीज़ यूज़ होती हैं। तो उसको क्या बोलेंगे, एलसीडी की फुल फॉर्म क्या होती है। ये क्वेश्चन आ जाते हैं कि एलसीडी की क्या फुल फॉर्म होती है, सीआरटी की क्या फुल फॉर्म होती है और एलईडी की क्या फुल फॉर्म होती है। तो एलईडी, एलसीडी मैंने आपको बताया कहाँ पर यूज़ होता है, ये ज़्यादातर मॉल्स में और प्रेजेंटेशन देने में, या कोई हमें मार्केटिंग करनी है उसके लिए हमने कुछ स्क्रीन होर्डिंग बोर्ड्स पे लगा दिए हैं, स्क्रीन चल रही है, वहाँ पर भी ये हमारी एलसीडीज यूज़ होती हैं। कोई भी हमें मार्केटिंग टूल है हमारा, उसके लिए भी डिस्प्ले कराने के लिए हमारी एलसीडीज यूज़ होती है। Light emitting diode, light emitting diode हमारा वही कलरफुल प्रोड्यूस करता है। कौन कौन सी, अब यहाँ पर तो ये सिंगल था। लाइट एमिटिंग डायोड में क्या होता है, हमारी जितनी भी लाइट्स आती हैं, वेव्स आती हैं, वो यहाँ सिर्फ यहाँ से कन्वर्ट होकर फिल्टर होकर फिर आगे जाकर फिर फिल्टर होती हैं, फिर आगे जाकर फिर एक फिल्टर होकर उसके बाद हमारी वो डिस्पर्स होती हैं, आगे फैलाई जाती हैं। तो एलईडी में हमारे बहुत सारे फिल्टर्स लगते हैं जिससे कि हमारी जो वीडियो की क्वालिटी होती है वो इम्प्रूव होती है। तो उसमें क्या होता है, यहाँ पर हमारा रेड कलर से होकर जाती है, यहाँ पर ग्रीन और यहाँ पर ब्लू कलर से होकर जाती है।
तो यहाँ पर जब हमारी इलेक्ट्रिक वेव्स जो होती हैं वो वाइट कलर्स में जब आती हैं, यहाँ पर रेड से टच होके रेड कलर मिक्स होके उसमें देन ग्रीन कलर मिक्स होके और जो उसका कलर्स हैं और कॉम्बिनेशंस उनको बनाने थे कलर्स को आगे सिर्फ देन ब्लू से कंबाइन होकर वो फिर हमारा आगे जाकर वीडियो को दिखाया जाता है, मतलब डिस्प्ले को शो किया जाता है। तो ये हमारा, अ, कलरफुल होता है, बहुत ही कॉस्टली होता है और लेटेस्ट में हमारा एलईडी यूज़ हो रहा है, टीवीज़ में यूज़ हो रहा है और मोबाइल फ़ोन्स में यूज़ हो रहा है। तो आजकल चेक करते होंगे आप टीवीज़ में कौन सा यूज़ हो रहा है और मोबाइल्स फ़ोन में कौन सा डिस्प्ले यूनिट हमारा यूज़ हो रहा है। तो टीवीज़ में हमारा कौन सा यूज़ हो रहा है, ओ एल ई डीज़ यूज़ होते हैं, और मोबाइल फ़ोन्स में हमारे एमोल्ड यूज़ होते हैं डिस्प्ले यूनिट। अब आप चेक कर सकते हो कि दोनों में डिफरेंट है, दोनों की प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट है, लेकिन ये हमारा बहुत ही कॉस्टली होता है और बहुत थिन होता है, काफ़ी पतली स्क्रीन होती है इसकी, हैवियर नहीं होता है, ये भारी नहीं होता है। जैसे कि हमारा पहले सीआरटी होता था, काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गया है, उसकी क्वालिटी में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया है क्योंकि वो कलरफुल हो चुका है। पहले क्या होता था, सिर्फ ब्लैक एंड वाइट होता था। तो जब बात आती है कि टीवी में कौन सी स्क्रीन यूज़ होती हैं, कौन सी स्क्रीन्स हमारी टीवी के लिए यूज़ होती हैं, ओ एल ई डी। तो क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि टीवी में कौन सी स्क्रीन यूज़ होती है, मोबाइल फ़ोन्स में कौन सी स्क्रीन यूज़ होती है। तो अगर टीवी स्क्रीन में पूछा गया, ऑप्शंस आए और उसमें ये वाला ऑप्शन भी आ गया, तो आपको कौन सा करेक्ट करना है, ओ एल ई डी वाला। ओ एल ई डी की फुल फॉर्म आ जाती है। तो ओ एल ई डी की फुल फॉर्म क्या होती है, ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड। तो टीवी में हमारी स्क्रीन लगती है ओ एल ई डी। और जो मोबाइल फ़ोन्स में कौन सी स्क्रीन यूज़ होती है, कौन सी स्क्रीन इस्तेमाल की जाती है, वो होती है एमोल्ड। तो आप जब फो-, मोबाइल फ़ोन लेते होंगे तो आप प्रॉपर्टीज़ देखते होंगे, उसके फीचर्स चेक करते होंगे। तो हर एक, अ, मोबाइल डिवाइस की, हर एक मोबाइल डिवाइस की जो स्क्रीन होती है वो डिफरेंट होती है, उसकी वजह से उसकी बैटरी बैकअप पे भी असर पड़ता है। तो जो एमोल्ड होती है स्क्रीन, वो क्या होती है, हमारी बैटरी सेविंग स्क्रीन होती है। किस वजह से होती है, क्योंकि एमोल्ड में हमारी जो स्क्रीन है वो पिक्सल्स में डिवाइड की जाती है। ये जो भी सिंगल सिंगल सेल आपको दिखाई दे रही है ये पिक्सल है, और जहाँ पर भी हमारी, अ, वीडियो को हमें शो करना होता है, जहाँ उसी को हम उसी पिक्सल पे जाके वो कलर हमारा हाईलाइट होता है। तो पूरी स्क्रीन यूज़ ना होकर जो हाईलाइटेड पार्ट है वही हमारा शो होता है, तो उसकी वजह से ये हमारा बैटरी सेविंग स्क्रीन कहा जाता है। अब एमोल्ड की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है। एमोल्ड की फुल फॉर्म क्या होती है, active matrix organic light emitting diode. अब बात आती है सेकेंड output device की, वो क्या है हमारा Printer. अब Printer क्या करता है, Printer हमारा जो भी हमारी सॉफ्ट कॉपी है, मतलब जो भी हमारी, अ, डेस्कटॉप के अंदर सेव है, हमारे कम्प्यूटर के अंदर डेटा सेव है, उसको क्या प्रोवाइड करता है, हार्ड कॉपी में प्रोवाइड करता है।
मतलब कोई भी हमारी सॉफ्ट कॉपी है उसको किसमें कन्वर्ट कर देगा वो? हार्ड कॉपी में। सॉफ्ट कॉपी तब कहा जाता है जब हमारा वो कंप्यूटर सिस्टम के अंदर फाइल सेव होती है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? कोई भी फाइल हमारी कंप्यूटर के अंदर सेव होती है हम उसको सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं। जब हम उसको हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करेंगे वो किस, कौन से डिवाइस के थ्रू करेंगे? Printer के थ्रू। अब प्रिंटर्स भी हमारे दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है हमारा इम्पैक्ट प्रिंटर्स और दूसरे होते हैं हमारे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स। तो पहले बात कर लेते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर्स की। तो सबसे पहले हमारे इम्पैक्ट प्रिंटर्स कौन से थे? करेक्टर इम्पैक्ट Printer. वो सिर्फ एक करेक्टर एक बार में प्रिंट कराता था। तो करेक्टर इम्पैक्ट Printer क्या होते हैं? सिर्फ और सिर्फ एक करेक्टर। करेक्टर क्या होता है? सी हो गया, एच हो गया, ये सिंगल करेक्टर ही तो है। सी हो गया, ए बी सी डी है, ये सब करेक्टर्स है। तो एक करेक्टर में एक टाइम में एक ही करेक्टर हमारा प्रिंट होता है। तो वन एक ही टाइम में हमारा जो एक टाइम में एक करेक्टर प्रिंट कराता है वो सारे प्रिंटर्स। अब आती है बात डॉट मैट्रिक्स की। डॉट मैट्रिक्स भी हमारा यही करता है, एक टाइम में एक ही करेक्टर प्रिंट कराता है, लेकिन ये किसकी कॉपी यूज करता है? ये हमारा कार्बन पेपर यूज करता है। जब हम डॉट मैट्रिक्स Printer के थ्रू हम हार्ड कॉपी को प्रिंट निकालेंगे, हार्ड कॉपी का प्रिंट आउट निकालेंगे, तो कौन सा पेपर यूज होता है? Carbon paper. कार्बन पेपर जैसे हम डुप्लीकेट कॉपीज बनाने के लिए यूज करते हैं, तो डुप्लीकेट डेटा हमारा कार्बन पेपर से होता था। कार्बन पेपर से यूज करने के बाद हमारा डुप्लीकेट पेपर आता है, तो वो हमारा डॉट मैट्रिक्स में यूज होता था। Third one is daisy wheel printer. अब डेजी व्हील Printer क्या होता है? एक बार में एक डेटा देता है, वो भी एक करेक्टर प्रिंट कराता है। तीनों, ये तीनों हमारे एक टाइम में एक ही करेक्टर को प्रिंट कराएँगे, लेकिन डिफरेंस ये होगा कि डॉट मैट्रिक्स हमारा कार्बन पेपर यूज करता है। क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि कौन से Printer में हमारी कार्बन पेपर यूज होता है, डुप्लीकेट कॉपी कौन सा Printer हमारा प्रोड्यूस करता है। तो डॉट मैट्रिक्स हमारा कार्बन पेपर यूज करता है और डुप्लीकेट कॉपी देता है। डेजी व्हील हमारा ओरिजिनल डेटा फर्स्ट टाइम में ही प्रिंट करा देगा और करेक्टर ही एक टाइम में एक ही करेक्टर प्रिंट कराएगा। नेक्स्ट लास्ट है हमारा लाइन Printer. लाइन Printer को भी दो में डिवाइड कर दिया, एक बैंड और एक चेन Printer. तो लाइन Printer क्या करता है हमारा, एक लाइन, पूरी एक लाइन एक ही बार में एक ही टाइम में प्रिंट कराता है। तो डिफरेंस क्या हो गया तीनों में, चारों में, कि शुरू के जो तीन हैं हमारे, ये, ये हमारे एक बार में एक करेक्टर प्रिंट कराते हैं। लाइन Printer क्या होता है हमारा, एक बार में एक लाइन प्रिंट कराता है, मतलब मल्टीपल करेक्टर्स हमारे एक साथ प्रिंट कराता है।
सेकेंड है हमारे non impact printers. Non impact printers जो हमारी न्यू टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हैं। पहले वाले जो इम्पैक्ट प्रिंटर्स होते थे बहुत ही नॉइज़ करते थे और उनकी टेक्नोलॉजी भी पुरानी थी और वो ब्लैक एंड वाइट होते थे। अब जो प्रिंटर्स आ रहे हैं वो हमारे कलरफुल प्रिंटिंग दे रहे हैं और हमारी टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हैं। कोई भी एरर मतलब कुछ भी उसमें प्रॉब्लम आती है तो हम उसको ठीक अच्छे से कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं, लोअर्स द नॉइज़। और पहले वाले जो प्रिंटर्स हमारे यूज़ होते थे कोर्ट्स में या कहीं और ऑफिसेज में, तो बहुत जैसे टाइपराइटर्स होते हैं वो हमारे उस पर्पस से यूज़ होते थे, तो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करते थे। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि पहले के कौन से यूज़ होते थे और कौन से प्रिंटर्स हमारे नॉइज़ करते हैं, आवाज़ करते हैं। और इसमें हमारा अब फर्स्ट वन है हमारा नॉन इम्पैक्ट Printer में inkjet printer. Inkjet, inkjet printers में हमारे कौन-कौन से कलर्स यूज़ होते हैं। First one is cyan, second one is magenta which is dark pink. Cyan हमारा ब्लू कलर होता है, के हमारा मीन्स काला ब्लैक कलर हो गया और वाई हमारा येलो कलर हो गया। तो इन कलर्स के कॉम्बिनेशन से हमारा प्रिंट आउट दिया जाता है इन प्रिंटर्स के थ्रू। तो सेकंड वन है हमारा लेज़र Printer. अब सबसे पहली बात आती है कि लेज़र की फुल फॉर्म क्या है, उसका आविष्कार किसने किया था और कब हुआ था। उसका लेज़र का आविष्कार हमारा नाइनटीन सिक्सटीज़ में हुआ था और थियोडर मैमन थे जिन्होंने 1960 में इसका आविष्कार किया है। तो क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि कौन से साइंटिस्ट ने आविष्कार किया है और इसकी फुल फॉर्म क्या है। Light amplification by stimulated emission of radiation. तो लेज़र की आपको क्या याद रखनी होगी, एक तो लेज़र Printer की एक तो आपको फुल फॉर्म याद रखनी होगी, कौन से ईयर में और किसने उसको इन्वेंट किया है, किसने उसका आविष्कार किया है, और इन सब की क्वालिटीज़ ऑब्वियस है, गुड है क्योंकि ये न्यू टेक्नोलॉजी बेस्ड है। और लेज़र Printer भी हमारा कलरफुल प्रिंटिंग देता है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए यूज़ होता है, मैगजीन्स के लिए यूज़ होता है। तो क्वेश्चन हमारा ये भी पूछा जा सकता है कि डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए हमारा कौन सा Printer यूज़ होता है, मैगजीन्स बनाने के लिए हमारे कौन से प्रिंटर्स यूज़ होते हैं। तो लेज़र प्रिंटर्स हमारे डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए यूज़ होते हैं। तो थर्मल Printer में क्या होता है, हमारा ये नॉन इम्पैक्ट के अंदर ही आता है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स होते हैं। थर्मल Printer में हमें क्या होता है, जब भी हम कोई प्रेस करेंगे उससे क्या होती है, हीट जनरेट होती है। हीट जनरेट होगी मतलब हीट आएगी, गर्मी उत्पन्न होगी। गर्मी उत्पन्न होने से हमारी प्रिंटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। जहाँ जहाँ जैसे जैसे हम कीज़ को देते हैं हमारी उसमें गर्मी जाएगी, प्रेस होने के बाद उस पार्ट पे गर्मी होगी, वहाँ पर वो पार्ट उसी अल्फ़ाबेट का वो प्रिंट कर देता है। तो ये हमारा कहाँ पर यूज़ होता है? एटीएम मशीन्स में यूज़ होता है। अब एटीएम मशीन्स, अब पहले तो आती है एटीएम की क्या फुल फॉर्म है, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। क्वेश्चन में ये आ जाता है कि एटीएम मशीन में हमारी कौन सा Printer यूज़ होता है, कौन सा पेज यूज़ होता है, कौन सा पेज होता है इसमें हमारा, जब हम थर्मल Printer होता है, थर्मल Printer में कौन सा पेज यूज़ होगा, वैक्स कोटेड पेज होता है। जब आप चेक करते होंगे, जब आप एटीएम जाते होंगे, पैसे निकालते होंगे, पेज आता है, प्रिंट आउट आता है, उसका जब आप प्रिंट लेते हो तो चेक करते हो कि वो थोड़ा सा ना सॉफ्ट होता है, चिकना होता है। तो वो किससे प्रिंटेड होता है, वो वैक्स से होता है, वैक्स कोटेड होता है। और कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम बाद उसका जो जितना भी डेटा होता है वो हल्का होता चला जाता है और कुछ टाइम बाद वो बिल्कुल मिट जाता है। तो इसीलिए इस, हम क्या करते हैं, use wax coated page use करते हैं थर्मल प्रिंटर्स में। और इसका कहाँ पर यूज़ है, क्वेश्चन में आ जाएगा कि थर्मल प्रिंटर्स में कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं। हमारे शॉपिंग्स में जब, जब हम शॉपिंग करने जाते हैं वहाँ पर स्वाइप मशीन्स होती हैं, उसमें जो पेज यूज़ होता है वो भी वैक्स कोटेड पेज यूज़ होता है। बैंकिंग में टिकट्स जब हम लेते हैं या फिर जब हम ऑयल फिलिंग स्टेशन पे ऑनलाइन हम स्वैप करते हैं तो जितना भी वो हमारा प्रिंट आउट निकालता है कौन से पेज पे निकालेगा, वैक्स कोटेड पेज पे। और ये हमारा कुछ टाइम बाद डेटा जो है उसका जो उसके ऊपर पेज के ऊपर जितना भी लिखा हुआ प्रिंटेड एरिया होता है वो सब कुछ टाइम बाद फीका होके डिलीट हो जाता है, सब रिमूव हो जाता है, हट जाता है। नेक्स्ट है हमारा पोर्टेबल Printer. पोर्टेबल Printer अब हमारा किसके अंडर में आता है, नॉन इम्पैक्ट Printer में। पोर्टेबल Printer का मतलब होता है कि जो आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जा सके, मतलब वो वाला Printer जो एक जगह से दूसरी जगह पे आसानी से ले जाए। अब आसानी से कौन सी चीज़ ले जाया जा सकती है, जो छोटी हो, वेट में कम हो। अब जैसे ये पेन है, यहाँ से मैं इस पेन को कहीं पर भी ले जा सकती हूँ, तो इसको हम क्या बोलेंगे, पोर्टेबल बोलेंगे। तो इसलिए उस Printer को क्या बोला जाता है, पोर्टेबल Printer बोला जाता है। तो अब पोर्टेबल Printer, Printer हमारा कहाँ पर यूज़ होता है, पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ होता है। लेकिन ये किसके थ्रू यूज़ होता है, या तो हम उसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं या फिर हम उसको यूएसबी से कनेक्ट करते हैं। अब यूएसबी क्या होता है, यूएसबी की फुल फॉर्म क्या होती है, यूनिवर्सल सीरियल बस। अब जैसे आपने देखा होगा कोई भी हम लैपटॉप में पेन ड्राइव लगाते हैं तो वो जो जिस चीज़ के अंदर हम लगाते हैं ना उसको हम बोलते हैं यूएसबी पोर्ट। तो यूएसबी पोर्ट समझ में आ गया। ब्लूटूथ आप यूज़ करते होंगे फ़ोन के थ्रू, तो ब्लूटूथ से हम उसको कनेक्ट कर सकते हैं और यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, और हमारे कौन-कौन से output devices हैं। पहला हो गया हमारा Monitor, दूसरा हो गया हमारा Printer, थर्ड वन हो गया हमारा Plotter. अब Plotter क्या होता है, Plotter ये हमारा Printer के ही जैसा होता है, बिल्कुल Printer की जो हमारी फीचर्स होते हैं जो Printer के थ्रू हम करते हैं, हार्ड कॉपी लेते हैं, ऐसे ही Plotter से भी हमारी सॉफ्ट कॉपीज हार्ड कॉपीज में कन्वर्ट होती हैं। बस इसमें किसका यूज़ होता है? पेन का यूज़ होता है। वो पेन किस लिए यूज़ होता है? हमारा graphics के लिए, ड्राइंग के लिए। कोई भी लाइन ड्राइंग करनी है हम उसके लिए पेन का यूज़ करते हैं, graphics के लिए यूज़ करते हैं, स्केचेस के लिए यूज़ करते हैं। जो होर्डिंग बोर्ड्स पे हमारे प्रिंट्स लगते हैं उनके लिए किस कौन सा Printer यूज़ होता है? Plotter. जो होर्डिंग बोर्ड्स के लिए हमारा प्रिंट निकाला जाता है वो किसके थ्रू निकाला जाता है? Plotter के थ्रू निकाला जाता है। बल दोनों दिखने में सेम होते हैं, बस उनके अंदर एक पेन अटैच होता है Plotter के अंदर, जिससे कि हमारी जो graphics हैं, स्केचेस हैं, वो ड्रॉ हो सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा fourth one is speaker. Speaker क्या करता है? अब जितने भी डेटा, जितना भी डिजिटल डेटा, डिजिटल डेटा हम किसे कहते हैं? जो हमारा कम्प्यूटर सिस्टम के अंदर स्टोर होता है उसको हम क्या बोलेंगे? डिजिटल डेटा। तो जो भी डिजिटल डेटा हमारा हमें वॉइस में कन्वर्ट करना होता है, मतलब उसको ध्वनि में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए हम कौन से output device का यूज़ करते हैं? स्पीकर का यूज़ करते हैं। तो स्पीकर हमारा कैसा है? output device है ये भी। हेडफोन, ये बाकी सारे output devices हैं। अब इनका काम है, तो हेडफोन हमारा बिल्कुल स्पीकर की तरह काम करता है, जैसे स्पीकर हमारा डिजिटल डेटा को वॉइस में कन्वर्ट करता है, लेकिन हेडफोन क्या होता है? हमारा सिंगल पर्सन के लिए होता है, मतलब एक सिंगल पर्सन अपने कानों में लगा के उसको सुन सकता है। और स्पीकर हमारा किस लिए होता है कि हम उसको और लोगों को भी जो हमारे सराउंडिंग्स में है वो भी सुन ले, ठीक है। Speakers और Headphones में सिर्फ इतना सा डिफरेंस है और दोनों ही हमारे output device हैं। अब आता है बात Projector की। अब Projector वो होता है जो अपने अंदर के स्टोर्ड डिजिटल डेटा को इमेज या फिर video में कन्वर्ट करता है। कैसे करता है वो? जैसे हम स्क्रीन पर शो करता है, या तो वो इमेज होगी या कोई भी डेटा टेक्स्ट होगा या कुछ भी होगा, डिजिटल डेटा को वो प्रेजेंट करेगा हम लोगों को, शो करेगा किसको? हम लोगों को, चाहे वो video हो चाहे वो इमेज हो। Projector, अब Projector होता है हमारा काफ़ी बड़े उसके लिए, लार्ज स्केल के लिए। जैसे सेमिनार्स होते हैं, सेमिनार्स हमारे बहुत सारी ऑडियंस होती है उनके सामने होता है, प्रेजेंटेशन होती है, हमारे स्मार्ट क्लासेस होती हैं, जैसे स्मार्ट क्लासेस होती हैं उसमें भी हमारे प्रोजेक्टर्स लगे होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं वहाँ पर। सिनेमाज में हमारे प्रोजेक्टर्स यूज़ होते हैं। तो ये हमारा Projector क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि प्रोजेक्टर्स हमारे कहाँ यूज़ होते हैं, ऐसे आ जाता है कि हमारे प्रेजेंटेशन देने के लिए कौन सा output device हमें यूज़ करना है।
नेक्स्ट आता है हमारा वीजीए कार्ड। वीजीए कार्ड की फुल फॉर्म होती है वीडियो ग्राफिक एरे। क्वेश्चन हमारा ये भी पूछ लिया जाता है कि वीजीए हमारा output device है या नहीं है, वीजीए कार्ड की फुल फॉर्म क्या होती है और इसका इस्तेमाल क्या होता है। इसका इस्तेमाल हमारा वीडियो को दिखाने के लिए होता है। मतलब अगर हमारे सिस्टम में, हमारे कंप्यूटर सिस्टम में वीजीए कार्ड नहीं होगा तो हम वीडियो नहीं देख पाएंगे। मतलब वो एक ड्राइवर की तरह काम करता है, एक सॉफ्टवेयर की तरह काम करता है, जिससे कि हम उसके यूज़ से हम क्या देख सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं। अब वीजीए कार्ड को हम और क्या-क्या बोलते हैं, इनको हम ग्राफिक कार्ड भी बोलते हैं, वीडियो कार्ड्स भी बोलते हैं, डिस्प्ले कार्ड्स भी बोलते हैं, वीडियो एडेप्टर भी बोलते हैं और डिस्प्ले एडेप्टर भी बोलते हैं। तो क्वेश्चन हमारा ऐसे भी आ जाएगा कि इनको और दूसरा नाम क्या है, एलाइस नेम क्या है इनका। नेक्स्ट है हमारा Sound Card. Sound Card हमारा होता है जो सिस्टम में हमें साउंड सुनने को मिलती है। अगर Sound Card हमारा सिस्टम में नहीं होगा तो हम वो सुन ही नहीं पाएंगे। तो साउंड को सुनने के लिए हम Sound Card का इस्तेमाल करते हैं। तो आज हमने क्या पढ़ा है, आज हमने बहुत सारे output devices के बारे में पढ़ा है। तो स्टूडेंट्स आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए, कंटिन्यूटी बनाए रखिए और अपना ध्यान रखिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.